जेलर ने दूसरे ही दिन सवेरे आकर कहा कि आप किसी दूसरे कैदी से बातें ना करें। आपको ऐसा ना करने देने की हमें आज्ञा है और आपको टहलने के लिए बस इतना ही स्थान मिलेगा। दूसरे कैदियों को भी पास आने की आज्ञा नहीं थी, परंतु वे लोग बैठक की सफ़ाई के लिए रोज आते। जो भोजन बच जाता, मैं उन्हें दे देता। वे बड़ी खुशी से उसे ले लेते और जेल भर का हाल बताते रहते। महात्मा गांधी का नाम और काम उन्होंने भी खूब सुन रखा था। ना मालूम कहाँ कहाँ की बातें उन तक पहुँच जाती। उन बातों को आपस में बढ़ा चढ़ाकर एक एक की सौ सौ कर देते और उन पर बड़ी बड़ी आशाएँ बांधते चले जाते। एक आदमी पर डाका डालने का मुकदमा चल रहा था। वह मेरे साथ वाली बैठक में बंद था। वह भी सफ़ाई के लिए आया करता था। गांधी जी पर अपनी असीम भक्ति प्रकट करता, कहता, महात्मा जी के लिए सिर हाजिर है। उनकी दया होगी तो साफ़ छूट जाऊँगा। मैंने कहा, महात्मा जी डाकू के साथ नहीं हैं। वह डाका डालना बुरा समझते हैं। वह इसे अच्छा नहीं मानेंगे कि तुम डाका डालो और साफ़ बच जाओ। इस बात से वह सोच में पड़ गया। बाद में वह अपने कामों पर पश्चाताप करने लगा। मालूम नहीं अंत में उसका क्या हुआ। मुझे जेल के लोगों ने बताया, जेल की आधी आबादी दफ़ा 109 व 110 में आए हुए कैदियों की होती है। गाँवों शहरों में जो आदमी तनिक भी मनचला और बढ़े हुए हौसलों का हुआ, बस उस पर पुलिस की वक्र दृष्टि पड़ी और वह दफ़ा 109 या दफ़ा 110 में जेल में भेजा गया। यह मानना पड़ेगा कि जेल में अधिकांश आदमी बेकसूर हैं। उनका कसूर केवल इतना होता कि उनमें जोश होता, आगे बढ़कर काम करने की उमंग होती। ब्रिटिश सरकार इन्हीं लोगों को अपने कामों में बाधा समझती है और इन भावनाओं को खुल्लम खुल्ला अपने पैरों के नीचे कुचलती है। कानपुर जेल में कोई खास घटना नहीं घटी। छह बजे शाम को बैरक में बंद कर दिया जाता। रोशनी के लिए लालटेन रहती। रात को मलमूत्र विसर्जन के लिए मिट्टी के पात्र रख दिए जाते थे। सवेरे छह बजे खोला जाता। दिन को पढ़ना, दोपहर को पढ़ना, शाम को पढ़ना और रात को पढ़ना। तबीयत उकताती तो दरवाजे पर ताला लगाए खड़े हुए जमादार से बातें करता था, फिर अपने साथी नंबरदार से। इन दोनों से बातें करने में कठिनाई होती थी। विचारों में कोई सामंजस्य नहीं था, इसलिए खेती पाती घर द्वार इसी प्रकार की बहुत ही सामान्य विषयों पर साधारण से साधारण बातें कर समय काटने की कोशिश करता। रामायण को ज़ोर ज़ोर से पढ़ने में मुझे बहुत आनंद आता।
रात को पढ़ता, नंबरदार कलुआ बड़ी भक्ति से बैठ जाता, खूब ध्यान से सुनता, समझता बहुत कम, परंतु उसकी श्रद्धा में कोई कसर नहीं थी। जेल में तकलीफ़ न थी, परंतु अकेले होने के कारण समय नहीं कटता था। यहाँ तक कि दिन में घंटे मिनट तक गिन डाले थे। बैठा बैठा बहुधा दीवार के पास से सन सन और फड़फड़ करके जाने वाली ट्राम के आने जाने की संख्या गिना करता था। कुछ मिनटों की आम दफरत के आधार पर हिसाब लगाया करता था कि सवेरे से लेकर ग्यारह बजे रात तक ट्राम इस पटरी पर कितनी बार आई और गई होगी। एक दिन उकताकर बैरक भर में कितनी ईंटें लगी हैं, उन सबकी गिनती करता रहा। पढ़ते पढ़ते सिर भारी हो जाता, तब यह काम करता। एक दिन सवेरे, शायद 26 अक्टूबर, असिस्टेंट जेलर मेरे पास आए और बोले, आप अपना सामान संभाल लीजिए, आप लखनऊ जेल भेजे जा रहे हैं। मुझे अपने नंबरदार के बिछुड़ने का अफसोस था, परंतु कानपुर जेल जाने का अफसोस नहीं था।